दिपार्ट्मेंट अफ इंट्रमेट एडुकेशन प्रजेंट्स आडियो विजुल टीचिंग मैटिरियल और दाव फर्स्ट यर सेकेंड लैंगुज हिंदी स्टुडेंट्स आईए बच्चों आज हम पढ़ते हैं गद्य भाग में पहला पार्ट जिसका नाम है शिष्टाचार पार्ट को पढ़ने से पहले हम इस पार्ट के लेखक श्री रामाग्या दिवेदी समीर जी के बारे में जानते हैं श्री रामाग्या दिवेदी समीर जी ने इस निबंद की रचना की। इनका जन्म 1902 इस्वी में अमलिया जिला फैसाबाद उत्तरप्रदेश में हुआ था और इन्होंने एक ग्रंथ की रचना की जो की अवधी शब्दकोष जिसमें की अवधी भाषा के अब्दों की खोज क इन्होंने अजब्दकोष की रचना की जो आज भी एक प्रामाणि क्रंथ माली जाती है। अवधी भाषा के जो काव्य हैं उन काव्यों को समझने के लिए आज भी हम इस शब्दकोष का प्रयोग करते हैं। इस निबंद में श्री रामाग्या जुएदी समीर जी बताने क की पुश चिश करते हैं कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं। आइए बढ़ते हैं पाठ शिश्टाचार। शिष्टाचार का अर्थ क्या है शिष्टाचार का अर्थ है शिष्टतापूर्ण व्योहार सभ्य व्योहार अर्थाज ऐसा व्योहार जिसे लोग पसंद करते हैं ऐसा व्योहार जिसके करने से आपकी इज़त बढ़ती है जो आपके चरित्र को उभारती है तो ऐसे व्योहार को हम शिष्टाचार कहते हैं, सभ्य व्योहार इंटरमेट विद्यार्थ लपू स्वागत, इरोज मरम्हों शिष्टाचार अने पाठानी चलुकुदा इपाठानी रचिंचिनवारू, श्री रामाग्या द्विवेतिकारू, रंडी चलुदा मेरे पडोस में दो बच्चे रहते हैं, प्रदीप और भुवन प्रदीप जब कभी मेरे पास आता है, पहले हाथ जोड़कर नमस्ते करता है, फिर चाचा जी कहकर मुझसे बात करता है बड़े ही मृदल और शांक स्वर में बोलता है, किन्तु भुवन दूसरी ही तरह से बात करता है, दूर से ही चिलाता हुआ आता है, मुन्नी के बाबुजी, आपको मेरे बाबुजी पला रहे हैं क्या उदाहरण दे रहे हैं, लेखक कहते हैं कि उनके पडोस में दो लड़के रहते हैं, एक है प्रवदीप और एक भुवन प्रदीप बड़ाही होनहार लड़का, मतलब बड़ाही सब भे लड़का है जब कभी भी वो लिखक से बात करता है, महले पास में आता है, फिर हाथ जोड़ कर नमस्ते करता है, फिर बात करता है, मुरुदुल स्वभाव के साथ, मुरुदुल आवाज में मतलब कम आवाज में, अदब के साथ बात करता है और भुवन प्रदीप की पेक्षा ज़्यादा होनहार है ज़्यादा अंक पाता है पढ़ने में हुश्यार है परन्त उसका स्वभाव ही निराला है वो क्या करता है देखे जब कभी भी लेखक उसे बुलाते हैं तो दूर से ही चिलाता हुआ कहता है कि मुनी के बाबुजी मे को बुला रहे हैं यहां पर देखे आचरन की विभिन्नता है यहां पर चोटी चोटी बाते हैं यहां पर कोई बहुत बड़ी बात नहीं है चोटी बाते हैं जैसे कि प्रदीप और भुवन के व्योहार प्रदीप क्या करता है बड़ों के बुलाने पर उनके पास में जाता है और उन्हें चाचा जी कहकर बड़े ही अदब के साथ संबोधित करता है नमस्ते करता है फिर बात करता है भुवन क्या करता है भुवन पास में नहीं आता दूर से ही चिलाता है कहता है कि मुन्नी के बाबुजी आपको मेरे बाबुजी बुला रहे हैं तो इस तरह का भुवन का चो ब्यवहार है बड़ा असभ्य है और प्रदीप का बहुत सभ्य ब्यवहार है यही तो पर्क है सभ्य और असभ्य इककघह वनमं त urine ardखर मंक्र में इंटें रचहिता तना चुट्टुपककल juvenile उणन Apollo फुर्षी नुवन प्रदीप चाला नम्म दस्तु लुवन यपड़ैन रचहितानू वाल्प्यां वाल थन्रिंगार पिलिषटे आयना वारी दग्गर को स्थाड़ु मुन्दुगा चेतलु जोडिंची नमास्कारन चेश्थाड़ु मना नगारु मिम्मलनी पिलुस्तुनारु अनि यंतो मरियादगा चपतारुु इंको वैपु भुवन यपड़ेना वाल नान पिलुस्तिन ते दूरम नुटे अरुस्त अरुस्तु मुन्नी के बाबुजी आपको मेरी बाबुजी पुला रहे हैं अन्टे दूरम नुटे अरुस्तु पिलुस्ताडु अन्टे मनम नेर्चकूल्सन विशेमें इंटन्टे यवरहिना पेद्धवाल दग्गरा मनम वेल्ली एदेना मांट चप्पालन कुण्टे दूरम नुटि अर्वक उडदु एन चेयाली दग्गर केल्डी मुन्दु नमस्कारं पेट्टाली इंदलोनी कठिनमे पधाल एमुनना चिर्दा या देखे मृदुल मृदुल कार्थ क्या है मृदुल कार्थ है विनम्र मृदुल अन्टे मृदु वैना अन्टे चाला व इसलिए बच्चों आप कभी भी बड़ों से बात करते हो तो दूर से चिलाते हुए बात नहीं करना चाहिए कैसे करना है पास में जाईए चाचा जी मामा जी इस तरह से कोई संबोदन भाया कहकर संबोदित कीजे नमस्ते कीजे फिर आप कम आवाज में बात कीजे सिर्फ इतना असा करने से आपके बारे में उनके मन में बहुत अच्छी राय बनेगी लोग आपकी तारीफ करेंगे आपको शिष्ट और सभ्य समझेंगे तो यही तो पर्क है सभ्य और असभ्य में चोटी चोटी बाते हैं इनका खयाल रखने से हम अपने व्यक्तित्व को बदल सकते हैं यही चोटी बातें आगे चलकर आपके जीवन को सुधार सकती हैं चलिए आगे पढ़ते हैं आसपास के सभी लोग प्रदीप की प्रशंसा करते नहीं थकते और गुवन के व्योहार पर सब को हसी आ जाती है यो गुवन पढ़ने में तेज है पर प्रदीप की अपेक्षा उसका स्वास्त्य भी अथिक अच्छा है फिर भी लोगों की प्रशंसा का पात्र प्रदीप ही है इसका कारण यह है कि प्रदीप का बोल व्योहार लोगों का मन लुपा लेता है दूसरे शब्दों में यों कहें कि प्रदीप का व्यभार शिष्ट है जबकि भुवन का शिष्ट है यहां देखिए आसपास के सभी लोग प्रदीप की प्रशंसा करते नहीं ठरते क्योंकि यहां पर प्रदीप में गुन क्या है प्रदीप में गुन ये है कि वो विनम्र है अर्थाक विनम्रता शिष्टता का लक्षन है जो सभ्य होते हैं वो विनम्र होते हैं जो असभ्य होते हैं वो उद्धंड होते हैं मतलब विनम्र का विलोम शब्द क्या है बात करना, जल्दी गुस्सा करना, गुस्से में बात करना, चिड़ चिड़ा जाना, ये सारे लक्षन है असभ्य व्यवहार के, विनम्र वेक्ति जल्दी चिड़ चिड़ाता नहीं है, जल्दी गुस्सा नहीं करता, जोर से चिलाते हुए बात नहीं करता, बड़ों से बात क साथ उन्हें स्वंबोधित करते हुए बात करते हुए तो यही शिष्ट व्यवहार है अंटे इकड़ा चुटुपकल उन्ह वालू प्रदीप नो प्रशन सिस्तर अलागे भुवन माटल न चूसी वालू नवू थंटारू यू तो भुवन पढ़ने में तेज है और प्रदी की तुलना में भुवन का स्वास्त अच्छा रहता है तंदुरुस्त है हटा कटा लड़का है और पढ़ने में भी तेज है फिर भी लोगों की प्रशन सा का पात्र भुवन नहीं बनता बलकि प्रदीप बनता है यही तो है विक्तित्व में कमी अब देखिए अगर आप व नम्र नहीं हो कठोर व्यवहार करते हो चोटी बातों पर जल्दी तुनक जाते हो चिट चिडा जाते हो चीखते चिलाते हो तो इसका प्रभाव आपके विक्तित्व पर पढ़ता है और धीरे धीरे करके आपका सोभाव ये आपका चरित्र ही बदा जाता है इसलिए चोटी चोटी बातों को अच्छी तरह से समझ भीजिए और इनका खयाल रखे और अपने विक्तित्व का निर्मान कीजिए प्रदीप को लोग क्यों पसंद करते हैं प्रदीप को इसलिए पसंद करते हैं कि उसका बोल विवहार मन लुभा लेता है प्रदीप नो अंदर इस् आकरशित करना मतलब मन को छू जाता है मतलब कोई भी विक्ति उसके विवहार को देखता है तो वह कितना अच्छा लड़का है कितना सभ्य है तो इस तरह की एक राय बन जाते हैं दूसरे शब्दों में यों कहें कि प्रदीप का विवहार शिष्ट है जबकि भुवन अश प्रदीप चाला सभ्यंगा प्रवर्तिस्ताडू भुवन असभ्यंगा शिष्ट कार्थ क्या है शिष्ट कार्थ है सभ्य अशिष्ट कार्थ है असभ्य अंटे सभ्य तो व्यों हरी चड़मू असभ्यंगा व्यों हरी चड़मू इदी प्रदीप भुवनल मध्य 29 समाज में सप्य बनकर रहने के लिए शिष्टाचार के नियम अवश्य जानने चाहिए और उन्हें अपने आदत में सम्मिलिप करलेना चाहिए यह भी ध्यान रखना चाहिए कि अलग-अलग समाजों में शिष्टाचार के नियम अवश्य जान लेना चाहिए शिष्टाचार का आर्थ क्या है? शिष्टाचार का आर्थ है शिष्टतापोर्न वेवहार सभ्य वेवहार अंटे अर्थमेंटी सभ्यता अलेद नादरिकमेन आचरणा अंटे अंदरू इष्टापटेटटटव अंटी बंची नडवडिकनू शिष्टाचार अंटारू समाजमलो मर्यादगा मर्यादस्तुलुगा ब्रतकाल अंटे मर्यादस्तुलुगा बूर्तिंच बड़ाल अंटे मना अलवाटलो यला होंडाली मना आचरणा सभ्यंगा होंडाली मर्यादस्तुल्लागा आचरणा होंडाली मरि मर्यादस्तुल आचरण यला हुँटुंदी इपाठमलो अनेक विश्यालनु रजाइता चलक्षुननंगा चक्तनार। तो इन शिष्टाचार के इन नियमों को हमें अपनी आदत में सम्मिलित करना चाहिए। मिलाना या शामिल करना अंटे सम्मिलित करना अंटे अर्थमेंटी कल्प कोडमो अनक्ट अंटे इस शिछटाचार अंटे सब्यमेन आचरनक संब्धिंचीना कुनि नियमाल वोंटाई यह भी ध्यान में रखना चाहिए कि अलग-अलग समाजों में शिष्टाचार के नियम भिन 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 है यद्यपी उनके आधार प्रायह समान है खारत में अनियेक धर्म के लोग, जातियों के लोग और तरह-तरह के समाज के लोग रहते हैं तो इनके बीच में एक-एक समाज के एक-एक तरह के शिष्टाचार के नियम होते हैं अनेकवे नट्वन्टी भिन्नत्वम उन्टुंदी याँटे उन्नी प्रांताल लो उक रकंगा प्रवर्तिस्ते मर्याधा अनुपिन्चिकुन्टोंदी इनकोन्नी प्रांताल लो अदे प्रवर्त ना अमर्याधा अधा मर्याधा मर्याधा अनुपिन्टोंदी यद्देपी उनके आधार प्रायस समार अधार अंटे वाटी आधारालों अँटे इमर्याधा अनेटटवंटी इवेते आचाराल उन्नायों इआचाराल उन्नायों इआचारालकू उन्न टवंटी आधारमू दधापुगा अननी समाजाललों उककटें उन्तुँँदू ये समाजमयना ये कुलमयना ये मतमयना मंचिनी प्रोच्छहिस्तुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुद वेरे रखाल एनट्वंटी समाजालू भिन्न भिन्नम एनट्वंटी समाजालू उन्नपटिकी वाटी आधारम एंटी मर्याधस्तुलू अनि यवर्निकुर्थिस्तारू अंटे धाधापू अन्नी समाजाल्लो उकेर कमेन नियमालू आधारंगा उटाही अक्सर एक जैसे नि है विनम्रता हमारी वानी में हमारे व्योहार में विनम्रता गुली होनी चाहिए इसी लिए किसी बड़े के बुलाने पर हाँ अच्छा क्या न कहकर जी हाँ या जी नहीं कहना चाहिए किसी की बात का उत्तर ऐसे नहीं देना चाहिए कि सुनने वालों को लगे कि लठ मारा जा रहा है यहां देखें शिष्टाचार का पहला गुण है विनम्रता शिष्टाचार मतलब सभ्य व्योहार किसे कहेंगे जिस व्यक्ति का व्योहार विनम्र होता है उसी को सभ्य कहेंगे विनम्रता शब्दकार्थ क्या है विनम्रता शब्दकार्थ है विनय के साथ रहना अदब के साथ रहना बड़े इज़त से रहना विनम्रता अंटे अर्थ मेंटी विनय अंगा उंडड़मू अंटे आनकोगा उंड़मू हमारी वाणी में हमारे व्योहार में विनम्रता किस क्योंनी चाहिए हमारी बातों में भी विनम्रता होनी चाहिए और हमारे आचरण में भी विनम्रता होनी चाहिए व्यवहार व्यवहार कार्थ क्या है आचरण व्यवहार अंटे अर्थमे अंटी आचरण अंटे चेतलू अंटे मान चेतलू मातलू रिंदू मधुरंगा उंट इसलिए किसी बड़े के बुलाने पर हाँ अच्छा क्या नो कहकर जी हाँ या जी नहीं कहना चाहिए किसी की बात का उत्तर ऐसे नहीं देना चाहिए कि सुनने वाले को लगे कि लठ हमारा जा रहा है मतलब क्या है आन्टे अरतमेंटी यह वरेना वेवरतो नहींना मना माट्टाड़ेट पकुड़ू हाँ नही अनकोड़ू इननकटे हाँ नही अन्न पकुड़ू एदो कोसेसेनाट्ट्टू कट्चेस नट्टू, मनक माटलाड़ं इस्टम जेडाट्टू, करिपिस्तों दू, चाला अमर्याद का हुँट्टू कानि, जी हा, जी नहीं अन्न पुडू, मर्याद का हुँट्टू, कबटी, मना माटलाड़ेट पुडू, इस चिन्ना अक्षरम, जी अनि आड़ चेस्ते, मना माटल को यंद्धा विलोव पेड़गुट्टू दो चूलाड़ू, कबटी, मर्याद का माटलाड़ेट कोई बड़ा विक्ति आप से बात कर रहा है, तो हमें क्या करना चाहिए, अच्छा, नहीं, हाँ, इस तरह से नहीं कहना है, इस तरह से कहने से, सामने वाले को ऐसा लगेगा, कि भई, ये तो लाठी से मार रहा है, लठ्ठ मारा जा रहा है, लठ्ठ मारना मतलब क्या है, ला तो इस तरह का व्योहार नहीं करना चाहिए तो अभी तक हम क्या पढ़ रहे थे शिष्टाचार के नियम मतलब सभ्य कहलाने के लिए कुछ नियमों का पालन करना है क्या नियम है पहला नियम है विनम्रता शिष्टाचार का पहला नियम क्या है विनम्रता तो विनम्रता किस त चलिए इसके आगे पढ़ते हैं, विनम्रता केवल बढ़ों के प्रती ही नहीं होती, बराबरवानों और अपने से छोटों के प्रती भी नम्रता और स्नेह का भाव होना चाहिए, सभी से बोलते हुए हमारी वहानी में मिठास रहनी चाहिए, कटुता या करकश्ता नहीं यहां देखें, विनम्रता केवल बढ़ों के प्रती ही, यह वाक्य संधर्म सहित व्याक्या के लिए पूछा जाता है विनम्रता केवल बड़ों के प्रति ही नहीं कोई, आप विनम्रता केवल बड़ों के लिए ही नहीं, बल्कि छोटों के लिए भी ज़र्ले है, क्योंकि छोटे लोगों से बात करते समय आप से उम्र में छोटे बच्चों से बात करते समय भी आपकी बातों में कठोरता नहीं रहना है, करकशता नहीं रहना है, छोटे हैं इसलिए डांट डपट करते जाओ, तो वो अच्छी बात नहीं है, आपकी बातों में मिठास होनी वाणी मतलब वाणी कारता है, शब्द, आपके शब्दों में मिठा से रहना चाहिए, मीठी बातें करो, और कटुता या करकश्टा नहीं रहना है, कटुता मतलब क्या है, खडवापन, आपकी बातों में प्रेम रहना चाहिए, तब Earlier 8 Science कटूता कार्थ क्या है कटूता कार्थ है कठोर्ता कठोरंगा करकशंगा उंडड़म अला उंड़कूर्दू अंटारू रचईता विनम्रता केवल भाषा की वस्तु नहीं है हमारे कर्म में भी विनम्रता होनी चाहिए अपने यहां किसी के आने पर हमें उसका प्रसन्नता से स्वागत और यतोजित सत्कार करनाची देखिए विनम्रता केवल भाषा की वस्तु नहीं है अपने यहां इसी के आने पर हमें उसका प्रसन्नता से स्वागत और यतोजित सक्तार करनाची देखिए कोई हमारे घर पर आता है तो उनका स्वागत हसते हुए करना है ऐसा नहीं कि आप मूँ चिड़ चिड़ा करके कौन क्या चाहिए नहीं है चले जाओ इस तरह से नहीं बोलना है आपको थोड़ी सी सभ्यता के साथ काम लेना हो क्यूंकि अतिती सतकार करना इस देश की परंपर तो इस पार्ट में हमें लेखक बता रहे हैं कि विनम्रता किस तरह से विनम्रता वानी की विनम्रता मतलब हमारी बातों की विनम्रता और व्यवहार की मतलब हम लोग जब काम करते हैं उसकी विनम्रता और व्यवहार की विनम्रता में कोई भेकती कोई आती थी हमारे घर आत है कि सब को चाय पिला जाए जरूरी नहीं है सब को खाना खिला जाए ये भी जरूरी नहीं है जितना हो सके पानी तो दे ही सकते हैं आने वाले अच्छिती को जो धूप में आता है ठका मांदा आता है परिशान आता है किसी काम से आता है या किसी रीत रिवाज का पालन करने क क्योंकि हम सब एक समाज में बंधे हुए हैं ऐसा नहीं है कि मैं अपनी जिंदगी अपनी कमाई खा रहा हूं दूसरों को इज़त देने की क्या जरूरत है ऐसी सोच गलत है हम भले ही हम अपनी कमाई खाते हैं फिर भी हम एक समाज में रहते हैं एक सोसाइटी में रहते हैं, चार लोगों उपे साथ उठते बैठते हैं, तो वहाँ पर रहते समय थोड़ा सा इज़त का खयाल रगता है, कोई भी आतिती आता है, तो उन्हें बैठने के लिए कहना, स्वाज़त करना, पानी देना, इसमें तो हमारा कोई खर्च नहीं होता, परन्तो हमारी इजद बहुत बड़ा, अपने से बड़े विक्ति के बैठ जाने के बाद ही हमें बैठना चाहिए, इसे इध्यान में रखे, जब कभी भी अपने से उमर में बड़े विक्ति आते हैं, तो उन्हें से पहले जाकर बैठना, यह सब भी व्योहार है, पैसलो पेद्ध काउन वाल्डू वच्चारू अंटे, वारू कूर्चो कुणडा मनं कूर्चोडं मानची पद्धति काधू, इधी आसभ्यमेन व्योहार हूं, अंटे, पेद्ध वारिकी मुन्दू कूर्चोडान के अवकाश विवण्डी आतरवाथे कूर्चों, महिला महिलाउंके प्रती हमें और भी ज्याद विनम्ब्रगे नाची गुर्त पेटकोंडी, महिलल तो मात्लाडेट पुरू, मर्यादगा मात्लाडा, अंते कानी, नूटी कोच्चिन अट्टू मात्लाडगोंडू, अला मात्लाड़ते, असभ्यमेन प्रवर्तना अंटरू, अद महिललनू सर्वोन्न तमयन स्थितलो गाउर विंचे टटवन्थी देश, महिललन गाउर विंचेटम्मों, स्त्रीलन गाउर विंचेटम्म, मन संप्रगाय, कावट्टे मनमों ये महिलाएना सरे, मर्यादगा मात्लाड़, बस या रेल में किसी महिला को खड़ी देखकर, सफर करते हैं, तो कई बार हम देखते हैं कि महिलाएं छोटे-छोटे बच्चों को गोज में उठाये हुए, बड़ी ही परिशानी के साथ खड़े रहते हैं, तो ऐसे में देखकर भी हम लोग बैठे रहेंगे, तो यह सब भी वहार, उनको बैठने के लिए जगादना चाह महिललू बसलो प्रयाणी चेट पुड़कानी, रैलो प्रयाणी चेट पुड़कानी, वारिकी मेरू सीट निवाल, इच्ची कूर्च वड़ं चप्पाल, अपने यहां का आर्थ क्या है, अपने यहां मतलव अपने घर में, मना वद्धकू, अपने यहां अंटे अर्थमे ये थोचित कार्थ है अपनी युग्यता के अनसार नमस्यक्ति में रखू सत्कार कार्थ क्या है आतिथ्य सत्कार अर्थमेंटी आतिथ्य मूँ लेदा मरियादलू अपने से बड़े वित्यों के समाज में ठाका लगाकर हसना या जोर जोर से बोलना अनुचित योहार मान जाता है अपने से बड़े वित्यों के समाज में या समावेश में जा रहे हैं बड़े लोग आपस में बात कर रहे हैं उस समय में हम लोग बीच में जोर जोस से ठाका लगा कर हसना, ठाके लगा कर हसना का अर्थ क्या है? जोर से हसना ठाका लगाना अंटे अर्थमेंटी गट्टिगा नवडम। प्वेद्दवाल्डु माटलाड़तु नप्डू गट्टिगा नवडम, गट्टिगा माटलाड़म। इदी अमरी याद करम है नदी, अनुचिता मैं नदी। इसी प्रकार बड़े लोगों के साथ चलते समय उनके आगे चलना भी अशिष्ट है। जब बड़े लोग चलते हैं तो उनके आगे आगे चलना ये भी असभ्य विवहार है। अशिष्ट कार्थ क्या है? अशिष्ट कार्थ है असभ्य जो शिष्ट नहीं है, जो असभ्य है उसको अशिष्ट केता है। जट से आगे हुकर दर्वाजा खोल देना ये राह दिखाना शिष्ट विवहार। कानि, यपडेना वालु वक्क तलपु दग्यर उच्छा रणकोंडी? लेदा, वक्क शा समस्तिते हैं.. वेन्टने मुंदु वेल्ढी कार्यों कर्यों भिवहार। व्योहार, व्योहार कारते क्या है, आचरन, व्योहार अर्थमेंटी आचरन, अंटे मना आचरन, पेद्धवारी पट्ल यला होंडालो, रामाग्या दुवेजी समेर गारु चलाग, पुझांगा चक्तों नारो, इवन्नी मनकु जीवितम लो पनिकुच्चे ट्वन्टिवी, विनम्रता या दीनता में अंतर है, यहां देखिए, लेखक ये नहीं कह रहे हैं कि आप अपनी बेजज़ती कराओ, आप दूसरों की इज़त किजिए, विनम्र रहिए, मृदुभाशी रहिए, बड़ों का आदर किजिए, मगर अपनी बेज़ती मत करवाईए, अठे इकड़ा विनेयंगा उंड़ मट्टुन नरू अंते कानी, मीरू मी मर्यादन कोलपो पूड़दू, दीनता और विनम्रता, दो शब्द हैं, विनम्रता है, दीनता है, दोनों में अंतर होता है, दीनता का आर्थ क्या है, दया के पातर रहिना, की नस्तिमे रहिना, द विनम्र व्यवहार का अर्थ चापलूसी करना नहीं है, विनम्र होते वे भी हम अपने स्वाभिमान की रक्षा कर सकते हैं, विनम्र व्यवहार का अर्थ चापलूसी नहीं है, यहां देखिये, विनम्र होते वे भी हमें अपनी स्वाभिमान की रक्षा करनी चाहिए, अण्टे विनेंगा उन्टू कूडा मनमु मना स्वाभि माना अन्नी आत्म गवरों वाननी कापाड़को वाली येदु कण्टे मनक कूड गवरों लभींचाल गदा अंदरक्की गवरों इस्तुन लाम येववरी नी मना अवमा निंचमू अवमा निंचमन चप्पड़ान लेदू कानी मनक कूडा मरियादन कूडा एदुट्टि वाल्लू कुर्थी चाली अनी रचैता आंटुन वार अंटे विनेंगा उन्ड मननाडु कदा आनेसी मत्तम काल्ल बेरानिकी रावस नोसरन लेदू मनक कूडा उकमान philosophy आथन गवरावं उन्त्टि वेक्टि तना आत्म कवरावान नियfendकुद्ट्टू इतरल कवरावान नी दो इतरल कवरावान उन्टै कानी तनना पीजियादू मनम् वाल काल्डु मुख्ये परस्तिकी राक वूडदू अंटारों प्रचेता